चीतल, जिसे चित्तीदार हिरण या स्पॉटेड डियर भी कहा जाता है, भारत, नेपाल, श्रीलंका और बांग्लादेश में पाए जाने वाले एक सुंदर और मृदुभाव वाला जानवर है। इसकी विशेषता इसके सुनहरे भूरे रंग के शरीर पर सफेद धब्बे होते हैं, जो इसे पहचानने में मदद करते हैं। इसकी लंबाई लगभग 90 सेंटीमीटर तक होती है और इसका वजन 30 से 75 किलोग्राम तक हो सकता है। चीतल मुख्यतः घास, पत्तियां और फल खाते हैं और यह झुंड में रहना पसंद करते हैं। यह दिन और रात दोनों समय सक्रिय रहते हैं, लेकिन शाम और सुबह के समय अधिक चरने के लिए बाहर आते हैं। उनके प्राकृतिक शिकारी बाघ, तेंदुआ और जंगली कुत्ते होते हैं और अपनी सुरक्षा के लिए ये तेज दौड़ सकते हैं। चीतल अपने सामाजिक व्यवहार और आकर्षक रूप के कारण भारत के कई वन्यजीव अभयारण्यों में पाए जाते हैं और इसे भारतीय वन्यजीव का महत्वपूर्ण हिस्सा माना जाता है। चीतल का व्यवहार और सामाजिक संरचना इसे अन्य हिरणों से अलग बनाते हैं। ये प्रायः बड़े समूहों में रहते हैं, जिसमें एक ही झुंड में कई नर, मादा और बच्चे होते हैं। इनके समूह में एक प्रमुख नर होता है, जो झुंड का नेतृत्व करता है। झुंड में रहने से इन्हें सुरक्षा मिलती है, क्योंकि अगर कोई खतरा महसूस होता है तो ये अपनी विशेष तेज आवाज में चीखते हैं, जिससे समूह का हर सदस्य सतर्क हो जाता है। चीतल के सींग भी अद्वितीय होते हैं। इनके सींग शाखाओं में विभाजित होते हैं और साल में एक बार गिरते हैं, जिसके बाद नए सींग उगाते हैं। यह परिवर्तन मादा चीतल को आकर्षित करने के लिए और अन्य नर चीतलों के साथ प्रतियोगिता में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। चीतल की जीवन प्रत्याशा लगभग 8 से 14 साल होती है, लेकिन जंगल में शिकारियों के चलते इनका जीवनकाल कम भी हो सकता है। मानव आबादी के विस्तार और जंगलों की कटाई के कारण इनका प्राकृतिक आवास प्रभावित हो रहा है, जिससे इनकी संख्या पर भी असर पड़ता है। हालांकि भारत और अन्य देशों के कई वन्यजीव अभयारण्यों में इनकी सुरक्षा के लिए कदम उठाए गए हैं, जिससे इनकी संख्या में संतुलन बनाए रखा जा सके। भारत में रणथंभौर, काजीरंगा, बांधवगढ़ और कान्हा जैसे कई राष्ट्रीय उद्यानों में चीतल देखे जा सकते हैं और ये पर्यटकों को अपनी खूबसूरती और सौम्य व्यवहार से आकर्षित करते हैं।